नेक्स्ट सातवां प्रश्न है कि उस ap के प्रथम बाईस पदों का योग ज्ञात कीजिए, यानी कि एस बाईस का मान ज्ञात करना है, जिसमें डी का मान है सात और बाईसवें पद का मान जो है वो है एक सौ उनचास। अब इसमें बाईसवें पद का मान दिया यानी ए एन का मान दे रखा है, तो हम इसमें ए एन का फॉर्मूला लगा लेंगे। ए बाईस का मान एक सौ उनचास है तो ए बाईस के लिए फॉर्मूला हो जाएगा ए प्लस बाईस माइनस एक डी बराबर एक सौ उनचास, और डी का मान इसमें सात दिया हुआ है। बाईस में घटाएंगे एक तो बचेगा इक्कीस गुणा सात बराबर एक सौ उनचास। इक्कीस का गुणा करेंगे सात से तो बनेगा एक सौ सैंतालीस, और ए का मान हो जाएगा एक सौ उनचास प्लस का एक सौ सैंतालीस इसमें से घट जाएगा तो बचेगा दो। तो इसके लिए ए का मान तो हो गया दो। अब हम इन बाईस पदों का जोड़ करते हैं तो एस बाईस बराबर हो जाएगा बाईस बटा दो और A plus A N, A का मान है दो और ए एन का मान एक सौ उनचास, यानी कि हमने यहाँ पर एस एन का फॉर्मूला एन बटा दो ए प्लस ए एन लगाया, क्योंकि हमें बाईसवें पद का भी मान ज्ञात है और पहले का भी। बाईस में दो का भाग कर देंगे तो जाएगा ग्यारह पर, एक सौ उनचास और दो को जोड़ेंगे तो बन जाएगा एक सौ इक्यावन। एक सौ इक्यावन का गुणा कर लेंगे ग्यारह से तो बन जाएगा सोलह सौ इकसठ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।